अम्तौर पर लोग सर्दियों में शकरकंद यानि स्वीट पटाटो खाना पसंद करते हैं ये सर्दी का ही भोजन है और अब सर्दी आ भी गई है ऐसे में लोग इसका सेवन जम कर कर रहे हैं लेकिन क्या आपको पता है कि शकरकंद यानि स्वीट पटाटो कैसे तयार किया जाते हैं इसे खाने से आपको क्या लाब हो सकता है आईए इस वीडियो में जान लेते हैं कि शकरकंद यानि स्वीट पटाटो के क्या-क्या फायदे हैं शकरकत यानि स्वीट पटाटो को दो तरीकों से तयार किया जाता है या खाने लाइक रेडी किया जाता है पहला आप इसे चीनी या गुड़ के साथ खा सकते हैं और दूसरा आप इसे नमक के साथ भी बना सकते हैं इसे बनाने के लिए सबसे पहले आप इसे धोलें फिर गोड़ी या चीनी डाल कर कूकर में पका लें इसके बाद आप इसे खाएं इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा यही नहीं आप इसे नमक में खाने के लिए पहले उबाले और फिर छील कर नमक और चाट मसाला मिला कर खाएं इससे भी आपको काफी फायदा होगा जानकारों की माने तो इसके कई फायदे हैं इसे भारी मातरा में फाइबर पाय जाते हैं जिससे आपको जल्दी भूग नहीं लगती आप मोटापे का शिकार नहीं होते यही नहीं इसे ठंड में वीकनेस और पार्चन संबंदी समस्याओं में भी इस्तमाल करना चाहिए इसे सर्दी में आपका पेट और बोडी फिट रहती है सर्दियों में इसे खाने से आपको ऐलर्जी, कोल्ड, कफ और फीवर जैसी समस्याएं भी कम होती हैं क्योंकि यह आपकी इम्मुनिटी को बढ़ाने में आपकी मदद कर सकता है इसमें विटामिन सी और मैगनीशियम रोग प्रतिरोदक शम्ता भी पाई जाती है खास तोर पर इससे अस्तमा या सांस की मिमारी से परशान लोग ज्यादा खाते हैं यह उन लोगों को भी ज्यादा फाइदा पहुँचाता है फिलाल के लिए हेल्थ टिप्स के इस वीडियो में इतना ही तमाम और इस तरह की वीडियोज के लिए आप लोगवत हिंदी को सबस्क्राइब जरूर कीजिए